भारत माता की जय श्री नाम भारती जन्तापार्टी गोड़कपुर छेतर के भूध अथ्यक्सवां के आज के संब्यलन को अपना योग्यमार्ग गर्संद प्रदान करने के लिए यहां परपस्तित भारती जन्तापार्टी के पिससी रास्ति अध्यक्स आधनिय अवित साजी मंच परपस्तित भारती जन्तापार्टी के रास्ति महामंत्री श्यरूर सिंग जी प्रदेश के हमारे डुक्रिय अध्यक्स डॉक्टर महितरनाथ पांडी जी केंद्रिय मंत्री मानिय सीश्य प्रताप सुप्र जी प्रदेश के संगठन महा मंत्री सीश्वनील वन्शल जी प्रदेश सरकार में मेरे सभी सयोगी मंत्री काण गोरकपूर छेत्र के सभी माननीय सांसतगाण माननीय विधायकाण भारती जन्ता पार्टी के सभी प्रदादी कारी रुपस्तित कारी करता बंधो मैं आप सब की ओर से आधने रास्तिय ध्यक्षी का गोरक्स भूमी में हिर्दे से स्वागर और अभिनेंदर करता हूँ यह हम सब के लिए सभाक्य का उसर है कि 2019 के चनाओ के दिश से जब हम सेनाएं कसी जा रही है तो सभाएक रुप से संगठन के सेनापती के रुप में रास्तिय ध्यक्षी का मार्क दरसन आज इस सेत्र के भूत अध्यक्षों और उपर के पदादिकारियों को प्राप्त होड़ा है संगठनात्मा क्रूप से देश और दुनिया के अंदर सबसे बड़े रास्तिय ध्यक्षी के रुप में भारती जंता पार्टी और केवल भारती जंता पार्टी एक रास्तिक्दल ही नहीं मुल्यों सित्तांतों और आजरसों पर चलने वाला काडर बेस पार्टी और इसी बात को लेकर के आदमिये प्रधानमंत्री जी एक बात कहते हैं कि मेरा बूत सबसे मजबूत अगर इस भाव के साथ साथ एक एक बूत अध्यक्स अपनी रणीती के साथ संगठन की रणीती के साथ कारे करने लग जाएगा और जो अभिहान आने वाला है कि मेरा परिवार भाजपा परिवार इस भाव को हम जन जन तक भर लेंगे तो केंद्र सरकार की साड़े चार वर्सों की उपलत्यों के साथ-साथ आदरिय फुधान मंत्री जी के मार्क दर्संग ने विकार पौने दो वर्स के दोरान प्रदेश के अंदर जो विकास की योजनाएं हम लोगों ने आगे वढ़ाई हैं इन योजनाओं के बलपार इन योजनाओं के दम पर भारती जनता पार्टी के सामने कोई भी रास्मितिक्तल कोई भी कडवनन नहीं फैर पाएगा केवल एक-एक कारकरता को अपने भूत को समानले के तैयार होना होगा मैं कल बिहार में गया था और बिहार के पूणिया में मैं इसी प्रकार के एक सम्मेलन में गया था क्या उत्सा है लोगों में वहाँ पर जिन लोगों को कभी योजनाओं का लाब नहीं मिल पाया था उन लोगों ने कहा कि साड़े चार वर्स के दोरान मोदी जी ने काव गरीब किसान नौज़मान महलाएं ल्यातारी समास के प्रतेग तब्के को बिना भे दभाव के योजनाओं का लाब जिस रूप में देने का कारे किया आज उसका पेडा में की जातिय ताकि दिवारे दरकी हैं मिटी हैं समाक भू ही हैं और विकास और सुसासं के और साच्क्रफिक राश्ट वाथ की और लोगों के मन में एक नया विष्वास जगाई है उस नए बिस्वास को जगाने के लिए आज राश्ट्य अध्यक्जियम सब के मीच नाए है वाई ओवे नो विकास का कोई भिकल्ब नहीं हो सकता ये महाराज गंजन्पद है यहां से मुस्किल से पचीज किलोमेटर की दूरी पर नैपाल की सीमा लगती है और आप सब जानते हैं यही महाराज गंजन्पद है जिस महाराज गंजन्पद में भगल के उसी नगर जन्पद में लगब चार लाट के आवादी के मुसाहर चाहती के लोग रहते थे सबसे दीन हीन कुछ भी उनके पास नहीं था और जब पहली सरकार चुने जाने के बाद प्रदेश के अंदर हमारी बैठेक राष्टिय अद्रेश के साथ हुई तो राष्टिय अद्रेश जी ने कहा कि वास्तों में सरकार का मत्तब तब जब पंडित दीन जालोपात प्रदेश के अंतोगे जो सबने कौन साथ आर कर पाएंगे जोंतिम पैडार पर बैठे वे एक्टिकी आवास सरकार के कानों में सुनाई दे और इसके लिए प्रियास होना चाहिए ऐसे लोगों को चुनो जिन लोगों को अब तक सासन की योसनाई नी मिल पाई और मित्रों आपने देखा होगा मुसर जाती के इन सभी चार लाट लोगों को हम लोगों ने रासन कार एक एक आवास और पेंसन की सुविधा के साथ जहां जोड़ने का कार किया है हर मुसर चाहती के परिवार को आवास के साथ साथ रासन कार्ड की अन्वा रेता पेंसन की अन्वा रेता और साथ साथ उन लोगों को साथ साथ की सभी योजनाओं के साथ जहां जोडा गया उनके लिए कार्ड साथ कार्ड बनाना उनको बिजली के निसुल को कनेक्शन अप्लब्द कराना उनको जुला योजना के निसुल को कनेक्शन अप्लब्द कराने का कार्य हुआ वही महाराज गंजन्पक के अठारा गाओं ऐसे थे जिन अठारा गाउं को आजादी के बाद किसी भी प्रकार की कोई सिब्धादी के पास कोई मकान नहीं था ना सबक थी ना बिजली थी ना पानी थी ना किसी प्रकार की कोई सिटाँ उनके पास थी उन सबी ऐसे महाराजगन समें पूर्वी उत्तरफरदेश के चौवन गाओं को राजस्व गाओं के रुप मानेता देकर के सासन की योजनाओं के साथ जोड़ने का कारे करके समाज के अंतिम पैदान पर बेखे वेखे तक सरकार सेंप पहुंशने का कारे किया था और महाराजगन जन्पत में तो उन्हीं लोगों के बीच में हम लोगों ने कारे करम किया था जिन लोगों के तक आजादे के बाद जिने आ तक की मतान देने तक का दिकार नहीं दिया गया था उन्हें मतान देने का दिकार भी दिराने का कारे किसी ने किया है तो भारती जन्ता पार्टी की सरकार ने किया है और इसलिए गाह, गरीब, किसा, नौसबार और महलाओं के कल्यान के लिए कारे करने वाली सरकार एक तरफ मोधीजी के नित्रुतों में सारे चार वर्स से लगातार देश और दुनिया के अंदर भारत का सम्मान बढ़ा रही है लेकिन दोसरी तरफ जाती के नाम पर बांटने वाली चाहिए वह सपा हो, चाहिए वह बसपा हो, चाहिए वह कॉंग्रेस हो, इन सब से मैं पूछना चाहता हूँ इन्हों ने जाती के अधार पर समाच को बाटा, समाच में बेंग्रिस से का पेदा की, वर्द संगर्स किस्ति भी पेदा की, लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ देश के अमदान से चलने वाली या प्रदेश सरकार के अलुदान से चलने वाली बोई भी सेक्शनिक सनस्ता उसका दहि gente क्या बनता है उसका दहीं तो बनता है कि उस संस्तान में भारत के समिधान के द्वारा प्रत्व मुसुची चाथी जन्जाथी पिछडी चाथी के लोगों को उनकी योजनाओं का लाफ प्राप्त हो आरफसन की सुन्दा का लाफ प्रत्वान किया जाए लेकिन दुर्बा के है लेकिन आजादी के बाद से लेकर के आज तक अनुसुची चाथी जन्जाथी या अन्य पिछडी चाथी के छात्रों को दोनों वहां प्रवेश मिलता है और नहीं नौकरी में किसी प्रकार का रिजर्वेशन ही वहां मिलता है और मैं पूछना चाता हूँ सफा बस्वार कांग्रेस के लोगों से क्या आखिर अलीगर्ण मुस्ली मिस्वित्याले में अनुसुची जाथी के लोगों को अनुसुची जन्जाथी के लोगों को और पिछडे जाथी के लोगों को आरक्षण की सुविधा का लाब नहीं मिल पाता है सता बसकार कॉंग्रेस को इसके बारे में स्पितिस पस्ट करनी चाहिए उनको बताना चाहिए कि आखिरे आरक्षण का लाब अलीगर्ण मुस्ली मिश्विधियाले में क्यों नहीं मिल पाता बनारा सिंदु मिश्विधियाले में इसका नाब दिया जाता है वहाँ पर मुस्वची चाती के चात्रों को आरक्षण की सुविधा है पिछडी चाती के चात्रों को परवेश में सुविधा है नोकरियों में भी सुविधा है हर संस्तान में है लेकिन अलीगण मुस्लिम इस स्ववित आले भार्वद प्रकार के उतान में से चले और सबके बाद जो किस प्रकार की सुर्णधाय ना दे हैं ये बातें इस बात को साबित करती हैं कि जितने भी रास्वितिक्त तब हैं चाहे वो आस सपा के नाम पर हो चाहिए बस्पा के नाम पर हो चाहिए वो कॉंग्रेस के नाम पर हो एक एवर्ग जातिय अभिस मावन करके आपको क्रमचोर करने का कारे कर रहे हैं और विकास की योजनाओं से आपको बंचित करने का कारे कर रहे हैं लेकिन वास्तों में आपका हक आपको मिले इसको दिलाने के लिए लोग इमानदार नहीं है हम सब को सासंकिन योजनाव का लाग समाज के प्रदेख तपके को दिलाने के लिए जहां प्रभावी धंग से अगे बढ़ना है और जिस बात को लेकर क्या दुने तुछानमत्री जी बार बार कहते हैं कि कैसे हम एक गरीब के लिए एक किसा प्रदेख तपके के लिए कि लिए कारे कर रहे हैं आदमे रास्तिय अब्रजशी तेहिंद्र सरकार के वजट के बारे में बताएंगे लेकिन कंद्राच सरकार ने भी अपना वजट प्रस्थ पूद किया आई-श्मान भारत में एक करोड़ अठारा लाग परिवार यानी प्रुर्देश प्रदेस के अंदर निसुल को पाँच लात की स्वंस्त्य सेवा का एक वर्षगत लाफ ले सकते हैं लेकिन उसमें क прост स्पर नाख लोगों को भी प्रदेश सरकार से उसकी विवस्ता करने कि परदेश सरकार चाहने कोई बी भी कि पंचितना रहेने पाए प्रदेश के अंदर हर प्रेक्ट को आयुस्मान भारत योजना के अंदर कर पांच लाग का स्वास्त भीवा का कवर मिल सके राज्य सरकार ने कल अपने वजट में इस बात की भोशना की प्रदेश के अंदर बालिकाओं के लिए बेटी मचाओ बेटी पढ़ाओ अदने प्रदानमंतरी जिने एक संकल्प लिया था उस संकल्प को प्रवाली смотреть से आगे वढ़ाया था आद भी समाच के अंदर एक सोच होती हादी आवादी को लेकर किस प्रकार की सोच है वह सोच और उस सोच के खिलाफ हम लोगों ने एक बात कल किया कि कन्या सुन बंगला योजना के नाम पर एक योजना प्रदेश के अंदर चलेगी कन्या के पैदा होते हैं उसके नाम पर एक रासी हम जमा कर देंगे कन्या के प्रवेस लेने के बाद ही उसके नाम पर फिर एक रासी उसके नाम पर जमा होगी और फिर जब पहली कलास में जाएगी तो टीका करना के साथ उस बालिका के नाम पर फिर एक रासी जमा करेंगे जब वो छटी करास में जाएगी तब भी उसके नाम पर धन्दासी जमा करेंगे जब वो असनातक में जाएगी तब भी उसके नाम पर धन्दासी जमा करेंगे और जब अब व्युवायोग्यों होगी उसके परिवार के पास एक कूजी होगी उस कूजी का उप्योग करके वहाँ उस कन्या की साथी कर पाएगा या एक कन्या समंकला योजना के लिए भी बारोसो क्रूर रुपे की दिवस्ता हम लोगों ने की है यही नहीं हम लोग उने प्रदेश के अंदर अने अने योजनाओं को आगे बढ़ाने की कारवाई भी प्रारम की है और उन योजनाओं को आगे बढ़ाने के करम में कल हम लोग उने एक बात की है गाओं में मिट्डे मील में जो रसोय भोजन पकाते थे चार अलाग की आवादी है उन लोगों की लेकिन उनका मांदे बहुत कम था उनका मांदे हम लोग बढ़ानी जा रहे हैं गाओं के प्रहरी का मांदे बढ़ाने जा रहे हैं और गाओं में एक चोगितार जो रहता था वह बहुत अच्छा कारे कर सकता है उसके मांदे को बढ़ा करके वह समाच चनल डंग से आगे बढ़ सके इसी प्रकार से तमाम प्यार्डी जवां थी उन लोगों के मांदे पाग समाच को जोडने विकास की योजनाओं को तुर्टकी से आगे बढ़ाने और समाच के प्रदेख तक के वो सासन की योजना का लाब मिल सके तीन करोड पच्पन लाग परिवारों को वर्तमार में हम अंतोदे और पाद्र ग्रेस्पी की रासन कार्ड की सुद्दा खिलाए हैं कि भाईों बैणों भूत का कारेकता जित्ती मजबूती के साथ कारे करेगा अपने भूत के प्रवंद्द्न को और गेंद्र और प्रदेश सरकार की योजनाओं को जिस मजबूती के साथ अपने आज़ पास के गारे में पहुचाने का कारे करेगा और जो अधने फ़ारमत्वी जी जिस बात को लेकर के बार बार कहते हैं कि बूत जीता तो चनाव जीता मेरा बूत सबसे मजबूर यह भाव जिस दिन एक-एक बूत अध्यक्स अपने अपने भूत के अंदर टै कर लेगा कोई दुनिया की ताकत भारती जन्ता पार्टी को चनावे सिक्कत नहीं दे सकती भारती जन्ता पार्टी का कोई मुकाबला नहीं कर सकता है और यही आवान करने के लिएज हम सब आपके बीच आए हैं मैं एक बार पुना गौरक पुर्चेत्र में आदमे रास्तियत्यक्षी का हिर्दे से स्वाकदर अबिन्दन करता हूँ उनका मार्दर्जन दोजार उन्निस के चिनाओं में भारती जंता पार्टी को उत्तर प्रदेश से चबत्तर प्रस के लक्स के साथ गौरक पुर्चेत्र से सथ परस्थ लक्सकी प्राप्ट करने में अत्यांत में तो पुर्भोमिका का निर्वान करेगा इस पिस्वाज के साथ मैं उनका हिर्दे से स्वाकदर अबिन्दन करता हूँ धन्यबाद जैजे स्रीराम नरंत रमादी अभी अभी साथ